मिनिमम पेंशन हाइक, पेंशन धारकों ने दी भूख हड़ताल पर जाने की धमकी। EPS पंचानवे के तहत सात हजार पाँच सौ रुपये न्यूनतम पेंशन करने की है मांग। Minimum pension hike news, EPS पंचानवे के तहत पेंशन पाने वाले पेंशनभोगी लंबे समय से न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की मांग को लेकर आंदोलन करते रहे हैं। पेंशन स्कीम, कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे EPS पंचानवे के तहत पेंशन पाने वाले रिटायर्ड कर्मचारियों ने न्यूनतम मासिक पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग को लेकर भूख हड़ताल पर जाने की चेतावनी दी है। पेंशन भोगियों ने कहा कि अगर उनकी मांगें पूरी नहीं की गई तो वे 31 जनवरी को भूख हड़ताल शुरू करेंगे। इनका कहना है कि देश भर से पचास हजार से अधिक पेंशन भोगियों के इस आंदोलन में शामिल होंगे। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की EPS पंचानवे योजना के तहत पेंशन भोगियों को इस समय एक हजार रुपये की न्यूनतम मासिक पेंशन मिलती है। यह पेंशन सितंबर 2014 में लागू नियमों के मुताबिक दी जा रही है। EPFO के डेटा के मुताबिक देश भर में करीब अठहत्तर लाख पेंशन भोगी है। पेंशन भोगियों की मांगों के लिए आंदोलन कर रही समिति ने अपने बयान में कहा, EPS पंचानवे की राष्ट्रीय आंदोलन समिति के नेतृत्व में पेंशन भोगी न्यूनतम पेंशन को सात हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह तक बढ़ाने और अन्य लाभों की मांग को लेकर राष्ट्रीय राजधानी के जंतर मंतर पर 31 जनवरी से दूसरी अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल शुरू करने का फैसला किया है। समिति ने कहा कि केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के आश्वासन के बावजूद उनकी मांगें सरकार पूरी नहीं कर रही। समिति के अध्यक्ष अशोक राउत ने कहा, यह हमारी अंतिम चेतावनी है। बार बार आश्वासन देने के बावजूद हमारी मांगों पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अगर हमारी मांगें पूरी नहीं हुई तो हम आमरण अनशन करेंगे। इससे पहले 31 जनवरी से राज्यवार क्रमिक भूख हड़ताल प्रदर्शन शुरू होगा। अशोक राउत ने कहा, 30 साल तक काम करने और EPS आधारित पेंशन योजना में लगातार अंशदान देने के बाद कर्मचारियों को मासिक पेंशन के रूप में इतनी कम राशि मिल रही है कि उनका और उनके परिवार का गुजारा करना भी मुश्किल है। मौजूदा मानदंडों के तहत EPS पंचानवे योजना के दायरे में आने वाले कर्मचारी के मूल वेतन का 12% भविष्य निधि में जाता है, जबकि नियोक्ता का 8.33% हिस्सा कर्मचारी पेंशन योजना में जाता है। इसके अलावा सरकार भी कर्मचारी के पेंशन कोष में 1.16% का अंशदान देती है।